भोथिया तहसिल बनने पर ग्रामिडों ने जैजेपुर विधाय के सव चंद्रा को लड़ू से तवला तहसिल बनने पर ग्रामिडों में दिखी खुसी हरसो लास के साथ स्वागत किया विधायक केसव चंद्रा ने सोर पधम गांधी जी की प्रतीमा पर मलापन किया और पूजा अर्शना की तर्श परचात मंची का इकम का पाराम हुआ इसके बाद तरसिल बनने के लिए अंद्रन एवम पध जीत्र में विशे सहे पुद्रान करने वाले गामीडों का पूस्व मलापना का सम्मान किया गया गामीडों ने विधायक केसव चंद्रा को लड़ू से तवला यहां विधायक केशाव चंजार ने मुख्य मंत्री भुपेश बगहल एम प्रभारी मंत्री जैसे अगरवाल को धेनार देते हुए कहा कि भोथिया को तहसिल ब्लाने गामेडों काफी लंबे समय से मांग थी पिछले 22 सार से यहां हुप तहसिल खुला है भोथिया को तहसिल ब्लाने के लिए पूरो में दो बार भोथिया से जांजगी तक पर जत्र की गई थी कई आंदुरान भी किया गए थे अभी सरकार ने भोथिया को तहसिल ब्लाने के लिए बजट में सम्मिलित किया है यह हम सब के लिए गौड़ों की बात है इस मौके पर भोथिया और छेत तके गामडों ने आमन्तित किया और सम्मानित करने का फैसला किया इसके लिए वे हमेशा जेड़ी रहेंगे विधायक केसव चंजा ने भोथिया को तहसिल बलाने में एक दन देने वालों का धन्यवाद दिया जी ये भोथिया का बहुत लंबा और बहुत प्रतिक्षित मान था क्यूब तहसिल भोथिया जो 22 साल से खुला हुआ है तहसिल बने और इसके लिए पूर्वों में दो बार हम लोग भोथिया से लेकर के जानगीर तक का पधियात्र भी किये कई बार अंदोलन भी किये भीकते हुए पानी में अंदोलन किये और अभी वर्तमान में इस बजट सत्र में सरकार ने इसको जो है बजट पे सम्मिलित किया है यह हम सब लोगों के लिए बड़े गवरों की बात है और आज इस मौके पे भोथिया की निवासियों ने हमको आ हसील बना है मैं उन सभी लोगों को हिर्दय से धन्यवाद देता हूं उनका मैं अभार भी अक्त करता हूं निरंतर हम जैजिवपूर अनुवी भाग बने इसके लिए प्रयाज भी कर रहे हैं राजपत्र में प्रकासन भी हो गया दावापत्ति भी मंगा लिया गया है लेक कि अधिका देर की